हेलो गाइज, एक्स्प्रोर राइडर हीयर, वेलकम बैक टू जा चैनल, आज मेरा जो वीडियो बनाने के रिजन है, मेरा गारी अभी 2262 किलो मेटर चल चुकिया है, तो मतलब मैं इतना तक गारी चलने के बाद मेरा किया रिज्यू एक्चुली ओपेनियान है, यह टाटा पा अभी में अकेला हूँ, एंड उसो, एंड CT मोट पे चल रहा हूँ, स्पीड लगभग 50-60 के आस पास है, क्योंकि अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इसलिए थोड़ा सा स्पीड काम कर दिया, माइज देख लो, 22.6 दिख रहा है, इन M.I.D. और अभी मैं इने 6 पे हू तो, या, देखो, ट्राफिक जाम देखो, यह नहीं सीक्स है, नहीं सीक्स में ट्राफिक जाम हूँ, मैं एक साइड पर कर दिया, दिली रोड पर हूँ मैं अभी, तो, देखो, अभी तक मैं चला लिया गाडी, मैं 2269, तो, मेरा ये वीडियो जादा बड़ा नहीं होगा, तूँकि मैं आभी गारी उतना चलाया नहीं, तो, कितना क्या एक्स्पीरियेंस जो है, और मैंने गारी अभी फास्ट सर्वीस ही किया हूँ, ओ भी टीसी मोटर्स में, मतलब जहां से मैंने गारी लिया था, तो, उसका एक्स्पीरियेंस अच्छा था, कोई भी दिक्कत नहीं आया, मतलब फास्ट सर्वीस में मेरा इक ही दिक्कत था, इस डोड से, कुछ आवा जा रहा है था, कुछ लूस हो गया था, यह डोड में कुछ पार्ट, तो ओर ठीक करके दिया, और कोई भी दिक्कत नहीं था, जितना जितना जो काम था, फास्ट सर्वीस में एकदम करके दिया, फास्ट सर्वीस में मैं सेटिसफाइड हूँ, गारी का क्लीनिंग भी बहुत ही अच्छे से किया था, बट उस टाइम पे भी फास्ट सर्वीस में उतना मेरा गारी घंदा नहीं हुआ था, तो ठीक ठाक था, फास्ट सर्वीस का एक्सपरियेंस, तो अभी मैं आता हो, एक्शली गारी का जो मतलब एडवांटेज है, टाटा पांच, सो फर्स्ट अफॉल जो यह AC है, टाटा का मंदलब हार गारी में ही AC अच्छा होता है, मैंने देखा, क्योंकि मेरा भाहिया का अच्छली इंडिका ता, उसमें भी मतलब AC जो था, एकदम अच्छे से कुलीं हो रहा था, बट कोई भी नए गारी होगा, उसका AC अच्छली अच्छी होगा, मैं दब एशी ऑड़ जो आप एक वाइफ टर डेटेड से फटार ढ़िघ अबंड़ है वाइफार जागा जारी में लिए सब्सक्वारए खेल होग psychiat केह से गारी आपका स्टेबल रहेगा यह पांच में मैंने दीखा मेरे इससे पहले वागनार था वागनार में मतलब 80 के उपर में जब मैं जाता था गारी उतना स्टेबल नहीं होता था बट पांच में ऐसा दिक्कत नहीं और एक जो बात है इसका एड्वंटेज इसका हेड थो में इक इड्वेड लाइट तो इसके लिए जो लाइट का थ्र own है बहुत ही आच्छा है तो और एक एडवांटेज जो है मतलब यह सीट का जो कुशनिंग है मतलब ठीक ठाक है इस प्राइस रेंज में जो गारी आता है तो मतलब इस प्राइस रेंज में अगर मारोती पर देखो तो स्विफ्ट आएगा सारे साथ लग के असपास जो एडवेंचर विद्री दिंपेक मॉडल है सो उसमें स्विफ्ट आएगा उससे तो मैं बोलूंगा डेफिनेटली अच्छा है यह कुशनिंग और हुंडाई में आएगा ग्रेंड इन न्यूर्स लाइक उसका भी उपर का मॉ बीक ऐसे लिफ्ट आप सेरल का मॉम्हा मॉडल है पर यह जो बहुताओ आए अप्रीटव आप नहीं मॉडल्स अपरिल मैं च्छा लागा तौ उससे तो पूंच का यह सीट अच्छा लागा तो इसके में पूंच लिए इसके लिए प्स्चा है तो इसके पूंच लीए तो अभी जो बात है actually so disadvantage वाला थींग टाटा पांच का actually मतलब क्या बोलू सब कुछ ठीक है लेकिन जो हुंड़ा और मारोती का actually होता है क्या मतलब engine tried and tested टाटा का भी tried and tested है बत मारोती के तारा उठना reliable नहीं है थोड़ा सा इंजिन में आयों से कि मतलब कुछ तो मतलब प्रॉब्लेम है क्योंकि गारी मैंने बोला था जटका दे रहा है मतलब गारी जब दिन का पहले स्टार्ट ले रहा हूं उसके बाद एक जटका दे रहा है गारी है 1.2 लिटर थ्री सिरिंडर इंजिन हाँ आप बोल सकते हो के थ्री सिरिंडर इंजिन के लिए होड़ा है लेकिन यह चीज टाटको सॉल्प करना चाहिए था लेकिन एक बात गारी में सब कुछ तो कोई की भी कंपानी आच्छा नहीं रहता है तो अगर आपका बिल क्वालिटी आच्छा यह तो इंजिन में थोड़ा सा कंप्रोमाइज होगा और यह गियार भॉक्स मनलब यह गियार भी ठीक ठाक है इससे पहले जो टियागो का जो मॉडल था नटा एंजिन एक है थोड़ा सा रिटून करके दिया यह फोड़ा से इंप्रूब करने का सब्सक्राइब क्या बाँब उबीचे से लागता नहीं सो यह एक और हैंप्राइब प्ल Teams 272 किलोमेटर में चाला थे तो यह कुछ है advantage और actually कुछ दिक्कत है और disadvantage actually मैंने फेज किया और यह जो interior lamp है पहले बाद तो एक lamp दिया कोई भी दूसरा lamp नहीं और मतलब कोई door का option नहीं सिर्फ on off and by default यह door में रहता है यह देखो यह दोर में रहता है लेकिन इसका कोई जरूद नहीं था यहां पर ऐसे तीन सुइस्ट मतलब तीन मोट बाला सुइस्ट दे देते डोर ऑन ओफ और मतलब ऐसे कुछ यह दिफॉल्ट डोर कर दिया यह एक चीज मुझके एकदम भी आच्छा नहीं लागा एंड लाइट का क्वालिटी भी आच्छा नहीं है और लाइट का जो मॉडूल मतलब अगर दिया आई नो एक्चॉली यह है मतलब एक फ्यूवी लूग देने के लिए दिया है और मतलब साइट पे क्लैडिंग भी दिया बट यह जो क्लैडिंग पे एक दिक्कत क्या है मतलब आप पानी से वाश करोगे न एक वाइट वाइट सा दाग आजाता है अगर आप पानी से वाश करोगे तो थोड़ा सोड़ा वाइट सा कुछ गो जाता है अब यह देखिए गारी मेरा अज अचली मन्दब जब गया था मैरे शोरूम तो उस ताहिं पर बारीद वहा था इसके लिए गारी गंदा हो चुका बट यह जो चीज है यह एक मनलब इसके लिए यह चीज मनलब फेस करना पड़ रहा है यह बंपर पर भी आइसा ही होता है क्योंकि सेम मेटरियल है तो मतलब यह नहीं कि हुआइट मनलब कलर रहे जाता है हां कुछ चाइम के बाद चला जाता है और एक प्रॉब्लम है बोनेट पे मुझको लागा मैं दिख अगर मैंने बाद भी बोनेट ओपिन कर दिया यह जो है पार्सल टे का जो होता है एक्ष़ली मैं आगे पहले यह एक बल लागा देता हूं हाला कि मैंने यह खोल के राखाता दिक्कत क्या होता है इसमें अब एक बाद देख लो मैं यह खोल के राखता हूं क्योंकि देखिए इधर जो है यह मैं क्या बोल सकूं मतलब यह देखिए अगर मतलब यह ज्यादा दीन ऐसी राखोगे ना यह को यह रबर आपको मतलब यह रबर कर जाएगा यह रबर एक्ष़ली सॉफ्ट तिंग्स है यह पार्सल टे उपर नीचे होगा तो यह रबर कर जाएग तो यह एक बात है इसके लिए मैं यह खुल के रखता हूं क्यूंकि अगर रोबर एक बार कार जाएगा तो आइधिंग और चेंज कहने में दिक्कत भी आएगा और मेभी और चेंज होगा भी नहीं क्योंकि एक मतलब गारी के साथ आता है और उसका कोस्ट भी जादा तो फूल के राखता हूं यह देखिए तो यह एक मनलब दिक्कत है और आइधिंक मैं एक ग्रूप पे था वहाँ पर देखा था एक आदमी और यह प्रोब्लम फेस कर चुका उसका यह रवर काट चुका है तो यह एक दिक्कत है तो इसके लिए ही मैं यह खोल के राखता थेकिए तो इस इस दा थिंग एंड मैंने जो बोला गारी का फीट अन फिनिश में प्रॉब्लम है तो एक पर देखो इस साइड पर देखो कितना ग्याप है देखो कितना ग्याप है अलग इस साइड ठीक है देखिए पर यहाँ पर देखो कितना ग्यापिंग है और मैंने यह तो बोला ही था यह डेलीवरी के टाइम पर यहाँ पर मतलब कुछ ज्यादा ही ग्याप था अभी भी देखो ग्याप है करके दिया उसके बाद भी यह देखिए तो फीट अन फिनिस में गारी में कुछ दिक्कत तो है यही बात कि अन्ट चलो गारी का मैंने रिव्यू पर बोल दिया सब कुछ जो है एडवन्टेज और मतलब डिसएडवन्टेज जो जो मुझे को लागा अभी तक मतलब मैंने तो गारी चलाया 2270 किलोमीटर आप मानलो 2300 किलोमीटरी मतलब घार जाते जाते अभी 15 किलोमीट किलोमीटर होगा मुझे को तो ऐसे मतलब 2300 किलोमीटर यहां पकड़के चलो तो तेजसों किलोमीटर में मेरा जो अभी मतलब इंप्रेशन है रिव्यू है मुझे को क्या अच्छा लागा क्या नहीं लागा तो यही बात है और एक चीज मुझको लागदा है यह टाटा को जाख़ेंन है तो इसके लिए यार के राकने के लिए जागा दिया है पर एक रिया रेसिवेंट दे देता तो आच्छा होता, हुंडाई पर ग्रैंड नियॉस पर सेंट्रो पर रिया रेसिवेंट दिया, तो इस इस अल अबाउट तिंग, सो एक्स्पोरर राइडर साइनिंग अगर यह वीडियो अच्छा लागा है तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैलेंग को, सो यह थैंक यू, स्टे त्यून फॉर निक्स्ट वीडियोज, ओके चलो,